भक्ति मैं भजन सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल भक्ति गंगा नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें भक्ति जनों आप सभी को दीपावली पर्व की बहुत बहुत बधाई जैसा कि आप सबको विधित है कि दीपावली पर्व भारत पर्ष में मनाए जाने वाला सबसे बड़ा त्योहार है कार्तिक माह की अमावस्या को सभी भारत पासी और पूरे विश्व में जहां जहां भी भारत पासी रहते हैं इस दीओहार को बड़ी धूमधाम और हर्शुलास के साथ मनाते हैं इस्त्योहार को मनाने के पीछे वेद पुराणों में अनेक अनेक कथाओं का वर्णन है भुक्तों जिन में से कुछ प्रमुक कथाएं आज मैं आपको संगीत में रूप में सुनाने जा रहा हूँ पहली कता है भगवान श्री राम जी के अयोध्या लोटने से संबन्दित ये संगीत में कता आप सभी सुनिये और प्रभु श्री राम जी का आशिवात प्राप्त कीजिए बुलिये भगवान श्री राम चंद्रजी महराज की दिवाली खुशियों का त्योहार हर्ष उमंग उल्लास की भगतों चा जाती है बहार दिवाली खुशियों का त्योहार दिवाली खुशियों का त्योहार प्रेता युक में धर्ती माता को रावन के आतंक से मुक्त कराने है तू श्री हरी विश्नु भगवान ने प्रभु राम के रूप में अपना सप्तम अवदार धारन किया भगतों अपनी लीला करते करते पत्नी और भाई के सहित चौध वर्षों के लिए वे वनवास को गए और जब चौध वर्ष पश्चार वनवास काट कर रावन जैसे आतताई का अंत कर अयोध्या में वापस आये तो वो दिन कार्तिक माह की अमावस्या का दिन था परन्तु अयोध्या वासियों ने उस काली अमावस रात को इतने दीपक जलाए कि उसका प्रकाश उनम की रात की रोश्नी को भी फीका करने लगा तब ही से भक्तों दीपावली पर्व पूरे भारत वर्ष्वें बड़ी धूमधाम से कार्तिक माह की अमावस्या को मनाया जाता है तो एक बार फिर बोलिए बोलिए प्रभूश्री राम चंदरजी महाराज की चोदा वर्ष बस चात राम जी लोट अयोध्या को आए अयोध्यवासी जूमे गाए घीके दीपक जलवाए कार्तिक माह अमावस्या की वो भगतों रात तो काली थी घर घर दीप जले थे भगतों मन रही कूब दिवाली थी चारों दिशाओं में होती है राम की जै जै कार्ण दिवाली खुशियों का त्योहार दिवाली खुशियों का त्योहार दिवाली खुशियों का त्योहार दीपावली के पावन पर्व से जुड़ी दूसरी गाथा माता महलक्षमी और भगवान श्री गणे से सम्बन्दित थे बक्तों किसी नगर में एक साहुकार अपनी पुत्री के साथ रहा करता था उसकी पुत्री नित्य प्रती एक पीपल के व्रिश्ट की जड़ में जल चड़ाया करती थी इसी जड़ में माता महलक्षमी का देरा था माता महलक्ष्मी उस कन्या की अनन्य भक्ती से इतनी प्रसन्न हो गई कि उसको दर्शन दे दिये और उससे अपनी सखी बनने का हनुरोद किया कन्या ने कहा वो अपने पिता से पूछ कर बताएगी और जब पिता की स्विक्रिती मिली तो वो माता माहलक्ष्मी की सखी बन गई अब आगे क्या हुआ आईए सुनाता हूँ इक कन्या जो माहलक्ष्मी को रोज ही जल चड़ाती थी उसकी पावन भगती मा के मन को बहुत ही भाती की माने दर्शन देखे उसको भगतों था क्रितार्थ किया मेरी सखी तुम बन जाओ मालक्ष्मी ने आवान किया मैया उसे बेकुंट ले आई करने लगी सत्कार दिवाले खुशियों का त्योहार मा उसकन्या को अपनी सखी बनाकर अपने वैकुंठ लोग में अपने घर ले आई वैकुंठ लोग की शोभा देखकर उसकन्या के नेत्र चौण दिया गए भकतों स्वर्ण के महल स्वर्ण के बैठने के आसन गहने वस्त्र भाभूशन खाने में चपन भोग मा ने अपनी सखी का खूब मन से सत्कार किया कुछ दिन माता महलक्ष्मी के यहां रहने के बार वो कन्या जब अपने घर जाने लगी तो माता ने विदा करते करते उसे धेरों उपहार दी जाते जाते माता महलक्ष्मी ने उस कन्या से पूछा कि हे सखी मैंने तो तुम्हें अपने घर बुला लिया अब तुम मुझे अपने घर कब बुलाओगी ग्लानी से भरी वो बेचारी कन्या उस समय कुछ न कह पाई बोली सकी पिता से पूच कर तुम्हें निमंतरन दूँगी यह कहकर वो कन्या दुखी मन से अपने घर आ गई ग्लानी भाव को मन में लेके कन्या घर वापस आई कैसे मा को घर पे बुलाओँ पिता से जाके बत लाई पिता पुत्री ने घर आंगन को कोबर मिटी से लीपा मैया की फिर चो की सजाई चो मुख बाला था दीवा आओ मैया हम तो करेंगे आओ मैया हम तो करेंगे आपका सतकार दिवाली खुशियों का त्योहार घर आंगन तो सज गया था भत्तु पर अब प्रश्न था कि मा को खिलाने हे तू छपन भोग कहां से आएंगे वो सेट तो था परंतु इतना भी धनवान नहीं था कि मा के स्वागत हे तू छपन भोग का प्रबंद कर सके परंतु मा तो दाती दयावान है मा ने क्रिपा की एक चील उड़ते उड़ते उनके घर में नौलक का हार फेक कर चली गए साहुकार ने उस हार को जाकर हाट में बेचा और जो भी धन मिला उससे मा के भोग लगाने हे तू छपन भोग लेकर आ गया कार्तिक अमावस्या के दिन माता माहलक्ष्मी भगवान श्री गणेश जी के साथ अपनी सकी के घर पधारी द्वार पर बंदनवारे देख घर आंगन को मिट्टी गोबर से लीपा हुआ देख घर में दीप माला जलती देख और अपनी चौकी पर चौमुखा दिया जलता देख माता लक्ष्मी अति प्रसन्न हुई और भगवान गणेश सहित उन्होंने उस कन्या का दिया चपन भोग सुईकार किया उसके पश्चात माता महलक्ष्मी ने और भगवान श्री गणेश जी ने उनके परिवार को धेरों धेर आशिरवाद दिये और वैकुंट लोग लोट आई तभी से भक्तों सभी भक्त कार्तिक माह की अमावस्यातों अपने अपने घरों में वंदनवारे लगाकर दीपमाला सजाकर और माता महलक्ष्मी और भगवान श्री गणेश का विदिवत पूजन आरती कर दीपावली का पर्व अत्यंत हर्शुलास के साथ मनाते हैं और माता महलक्ष्मी तथा भगवान श्री गणेश जी का विशेश आशिरवात प्राप्त करते हैं तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये माता महलक्ष्मी की बोलिये भगवान श्री गणेश जी महराज की ग्वार पे वन्दन वारे लाओ घर घर दीप जलाओ जी मा लक्ष्मी और श्री गनेश की चोकी खूब सजाओ जी अक्षत और नैवेध्य चड़ाओ चंतन तिलक लगाओ जी मा लक्ष्मी और श्री गनेश की पावन किरपा पाओ जी दीप बली जीवन मेलाती भगतों है बाहा भगतों है बाहार दिवाली खुशियों का त्योहार दिवाली खुशियों का त्योहार